पुलिस ने कमर तोड़ दी है अब आप कमर तोड़ने का कुछ और अर्थ निकाले इससे पहले हम आपको ये बता दे कि ये हमला जो है वो अशाररिक तौर पर नहीं बलके दिमागी तौर पर किया गया है जहां पर अनन सिंग के जुतने भी करीमी है उन सभी को अनन सिंग से दूर कर दिया गया है बतागे के पिछले कई महीने से अनन सिंग बेउर जेल में बंद है और बेउर जेल में रहते हुए जो राजनीती है वो अनन सिंग की तरफ से की जा रही है खास करके हमने वो तस्वीरे भी देखी जहाँ पर छापे मारी के दौरान अनन सिंग के पास से मोबाइल फोन और साथी साथ कई अपती जनक जो सामान है वो बरामद हुए थे जिसके बाद कयास लगाए जा रहे थे कि अनन सिंग को बेउर जेल से निकाल कर भागलपूर जेल में शिफ्ट किया जाएगा लेकिन अब बड़ा कदम प्रिशासन की तरफ से उठाया गया है जिसमें अनन सिंग तो नहीं लेकिन उनके जतने भी करीबी बेउर जेल में रहते जेल में बंद राजत के बाहु बले विधायक की पुलिस ने कमर तोड़ दी है हालाकि ये दमागी तोर पर किया गया है दरसल बात करें तो पटना सेंट्रल जेल बेउर कारा में दोर दरजन विचाराधीन 23 बंदियों को रविवार को भागलपूर विशेस कारा अस्थाना जांतरत किये गए कई बंदियों में विधायक अनन्त सिंग के करीबी भी बताए जा रहे हैं बेवर कारा में अब बंद सभी बंदी जेल के अंदर गुपचुप रूप से राजनीती करने की कोशिश कर रहे थे जेल सूतरों की माने तो जानकारी के अनुसार बेउर जेल के विचारधीन बंदी विजय कुमार सिंग, अजय चौधरी, विजय कुमार सुरेश सिंग, सुरेश महतो, साकेत कुमार उर्फ पिंटो, कनक राय, मोनु शर्मा, राहुल कुमार, अशोक यादव बिर्जु ठाकुड, गौरफ कुमार, विपन कुमार, अनील कुमार, उर्फ मोहन श्रवन कुमार, सनोश कुमार, राजेश चौधरी, राजनन्दन यादव, अखिलेश, राई, मोनु कुमार, राहुल कुमार और समीर कुमार शामिल है जेल सूतरों से मिली जानकारी के अनुसार अस्थानांतरत किये गए विचराधिन बंदियों में से कई बंदी दमंग अननस सिंग के काफी करीबी बताई जा रहे हैं इसके अलाबा बेउर से भागलपूर जेल भेजे गए अपराधियों में सुबोध राय भी शामिल है वो लोजपा नेता ब्रजनाथी सिंग हत्याकांड के आरोपित है साथी अगर बात करें तो सिप एक महीने पहले इस बात की चर्चा खूब हो रही थी कि मुकामा विधायक को पटना से भागलपूर जेल शिफ्ट किया जाएगा उस समय कोट से संबंध में मांग की गई थी लेकिन जेल प्रिशासन ने पूरी योचना में ही बदलाव कर दिये अब मुकामा विधायक की जगा उनके साथ खरें लोगों को ही यहां से दूसरी जगा भेज दिया गया है माना जा रहा है कि जेल प्रिशासन के सकारवाई से अनन सिंग अब काफी अकेले पर गए है इस मामले को लेकर बेऊर जेल के कारा सूपरिटेंडेंडेंड जेतेंद कुमार सेंग ने बताया है कि जेल के प्रशासनी को लेकर चुस्त दुरस्त करने की जो तैयारी है वो की जारी है और यही वज़ा है कि जेल सुत्र का ये भी मानना है कि बेउर जेल के अंदर शमता से अधिक बंदियों के होने से कई तरह की परिशानी सामने आ रही थी लेकिन सब के बीच बात करें तो अनन्द सिंग अब बेउर जेल में अकेले पर चुके हैं उनके जतने भी करीबी थे जो बेउर जेल में थे उन सबी को वहां से शिफ्ट कर दिया गया है खास करके जो सूत्रों के अवाले से ख़वर सामने आ रही है उसके मताबिक जेल में बंद रहते हुए ही अनन्द सिंग फोन पर बातचीत कर रहे थे ना सिर्फ पटना ना बिहार बलकी बिहार से बाहर भी लोगों से वो संपर्क में थे जो कॉल रिकॉर्ड सामने आए थे उसमें कई तरह के खुलासे किये गए जिसके बाद ये कहा जारा था कि अनन्द सिंग को बेउर जेल से भागलपूर जेल में शिफ्ट किया जाएगा लेकिन अब प्रिशासन ने किसी और तरह से अनन सिंग पर बड़ा हमला किया है जसमें अनन सिंग तो नहीं लेकिन जतने भी उनके करीबी बेउर जेल में रह रहे थे उन सबी को shift कर दिया गया है जसके बाद अब जेल में अलग खलग अनन सिंग पर चुके हैं और पूरी तरह से अकेले हो गए हैं फिराल के इतना ही जादा अपडेट के लिए आप बरे रहें न्यूस फोर नेशन के साथ नमस्कार